और अब बात यूक्रेन की। रूस के साथ लगभग एक साल से चल रही लंबी जंग के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के लिए एक और चुनौती आई है। उनके आला अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। आरोपों के बाद राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने अपने मंत्रिमंडल से कई लोगों को हटा दिया है। ज्यादा जानकारी बीबीसी संवाददाता जेम्स वॉटरहाउस की इस रिपोर्ट में।
साल 2019 में यूक्रेन के नए राष्ट्रपति ने भ्रष्टाचार पर नकेल कसने का वादा किया। ये यूक्रेन के लिए नए दौर की शुरुआत थी।
І моє обрання доводить,
My election has proved that citizens are tired of experienced politicians who over the past 28 years created a country of opportunities, opportunities to steal, bribe and loot.
потоків дерибанів.
और अब साल 2023 में भी यूक्रेन की राजनीति उन्हीं सब आरोपों के दौर से गुजर रही है। यूक्रेन के राष्ट्रपति की देखरेख में दर्जनों इस्तीफे या कहें कि लोगों को पद से हटाने की प्रक्रिया हुई। एलेक्सी सिमेनेंको ने अपना पद स्पेन में छुट्टियाँ बिताने के बाद छोड़ा। छुट्टियाँ ऐसे समय जब ज्यादातर आदमी देश नहीं छोड़ सकते। वैसे लजिस्की को तब निकाला गया जब उन्हें कथित तौर पर तीन लाख सत्तर हजार डॉलर से ज्यादा की घूस लेने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। हालाँकि वो इससे मना करते हैं। क्रिलो टिमोशेंको राष्ट्रपति कार्यालय के उपाध्यक्ष थे। उन्होंने तब पद छोड़ा जब उनके अमीर रहन सहन की रिपोर्टें सामने आईं। ये सब खबरें इस शख्स ने दी, मिखाइलो टकैच, जो न्यूज वेबसाइट यूक्रेन्स्का प्रावदा के लिए काम करते हैं।
Якщо походження коштів
अगर पैसे के स्रोत का पता नहीं तो लोग गाड़ियाँ और बड़े बंगले अपने करीबी या रिश्तेदारों के नाम पर रजिस्टर करवाते हैं। लोगों पर अपनी संपत्ति का ब्यौरा देने का प्रावधान ही नहीं है। मुझे लगता है कि सरकारी अधिकारी जब कोई कदम उठाए तो आम लोगों को उसके बारे में पता होना चाहिए।
टिमोशेंको ने कहा कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया, पर मिखाइलो की खबर ने पूरी सरकार को हिला दिया है।
ці останні рішення президента.
राष्ट्रपति के ताज़ा फैसले ये बताते हैं कि सरकार के आला अधिकारियों पर भी जिम्मेदारियाँ तय होंगी और ये संदेश भी जाएगा कि वो लोग आम जनता के साथ नहीं खेल सकते। हम देश हित में बात कर रहे हैं, जो बहुत ज़रूरी है।
This has already been a war that has taken so
जंग ने पहले ही कई लोगों से बहुत कुछ छीन लिया है। कुछ इलाकों में जंग अब भी जारी है और लोग उससे उबरने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बीच यूक्रेन की राजनीति में अगर भ्रष्टाचार की बातें सामने आने लगें तो इससे देश की राजनीति में काफी तबाही होगी। राजधानी किएव के बाहर बिजली लौट रही है, जिससे इवाना अपना बेकरी का काम फिर से कर पा रही हैं।
मुझे ये पसंद नहीं। अच्छा होगा अगर ये पैसा यूक्रेन की मदद के लिए जाए, बजाय किसी की जेब में जाने से। शायद हमें उन सबको हटाने की ज़रूरत है जो कई सालों से पद पर बने बैठे हैं। वो अपना पेट इसी से भरते हैं।
इकतीस साल पहले जब यूक्रेन आजाद हुआ, तब से भ्रष्टाचार देश को अपनी गिरफ्त में लिए हुआ है। अब जब पूरी दुनिया की नजर यूक्रेन पर है और उसे अरबों रुपए की अंतर्राष्ट्रीय मदद मिल रही है, ऐसे में उसकी ऐसी खबरों पर कार्रवाई को बड़ी बारीकी से देखा जाएगा।